Welcome friends, study circle Morena आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता है। तो आज मैं आप सभी लोगों के लिए railway group d के संबंध में एक बहुत ही विशेष सूचना लेकर आया हूं, जिसमें आज मैं आपको बताऊंगा कि railway group d के जो Admit Card हैं, जो प्रवेश पत्र है वो कब से निकलेंगे और साथ ही जो इसकी परीक्षा होंगी वो कब से कब तक कराई जाएंगी। साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगा कि railway group d की जॉब हासिल करने के लिए आपको कौन कौन सी स्टेज से गुजरना पड़ेगा और रिटन एग्जाम से संबंधित आपको क्या क्या चीजें जानना इंपॉर्टेंट है। इन सभी बातों पर आज हम आपसे इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करने वाले हैं। तो आप सभी लोगों से गुजारिश होगी कि इस वीडियो के अंत तक जरूर जुड़े रहें। आगे बढ़ने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उन सभी लोगों से गुजारिश है कि चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन का निशान जरूर प्रेस कर दें, ताकि इसी प्रकार से लेटेस्ट जॉब्स के अपडेट सबसे पहले उन लोगों को प्राप्त हो सकें। आगे बढ़ने से पहले जिन लोगों ने अभी तक मध्य प्रदेश में आई भर्ती हमारा वीडियो नहीं देखा है उन सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को देखें, ताकि मध्य प्रदेश में जो लेटेस्ट भर्ती आई है वो सभी आप लोगों को मालूम चल सके। तो आइए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आरआरबी द्वारा जो railway group d की वैकेंसी निकाली गई थी उसकी जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट थी वो 30 मार्च 2018 थी, जिसके जो संभावित एग्जाम की डेट रखी गई थी वो अप्रैल से लेकर मई 2018 के बीच में रखी गई थी। तो मैं आपको बता दूं इसके जो Admit Card निकलेंगे वो Admit Card एग्जाम से 10 या 15 दिन पहले निकाले जाएंगे, जो कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आरआरबी की उस पर डाले जाएंगे। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि इसकी जो प्रोसीजर है, सिलेक्शन प्रोसीजर, वो क्या रहेगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले तो आपके जो कॉमन बेस्ड टेस्ट होगा, यानी कि जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, उसके आपके Admit Card निकलेंगे रिटन एग्जाम के लिए। जैसे ही कैंडिडेट्स इस एग्जाम में अपीयर होंगे तो उन सभी अपीयर स्टूडेंट्स के बाद जो मेरिट तैयार होगी वो उनके मार्क्स के आधार पे होगी। इसके बाद जो कैंडिडेट्स क्वालिफाई कर जाएंगे रिटन एग्जाम्स को, उनके दोबारा से नाम निकाले जाएंगे मेरिट लिस्ट में। उसके बाद उनके फिजिकल के लिए दोबारा Admit Card निकलेंगे। फिजिकल कैंडिडेट्स दोबारा क्वालिफाई कर जाएंगे, उसके बाद उनके तीसरे Admit Card निकलेगा, वो होगा उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपके सामने तीन ऐसी स्टेज हैं जो कि आपको वैकेंसी हासिल करने के लिए क्वालिफाई करना अनिवार्य है। सबसे पहले बात कर लेते हैं रिटन एग्जाम्स की। तो रिटन एग्जाम्स के लिए जो Admit Card निकलेंगे वो Admit Card एग्जाम से 10 या 15 दिन पहले निकाले जाएंगे, जो कि आप ऑफिशियल वेबसाइट जो भी आरआरबी के जिस भी जोन में आपने अप्लाई किया है उस जोन में जाकर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के उस Admit Card को हासिल कर सकते हैं। Admit Card हासिल करेंगे तो आपको Admit Card प्राप्त हो जाएगा। उस Admit Card के साथ आपको एक वैलिड आईडी प्रूफ और साथ में आपका एक कलर्ड फोटो लेके जाना होगा, जो कि आपने फॉर्म में सबमिट कराया होगा, जिसमें आपसे एक सेल्फ डिक्लेरेशन, सिग्नेचर और आपका लेफ्ट थंब का इंप्रेशन उसमें Admit Card में होगा, जहां पे आपको अपना सिग्नेचर और आपका लेफ्ट थंब इंप्रेशन यानी आपका बाएं हाथ का अंगूठा वहां पर लगाना होगा। सेल्फ डिक्लेरेशन से मतलब ये है कि आपको वहां पर स्वयं की हैंडराइटिंग में आपको कुछ लिखना होगा, यानी कि 2 या 3 लाइन लिखनी होंगी। आपको ये सारी चीजें अपने Admit Card निकालने के बाद जब भी आप एग्जाम में सम्मिलित होंगे तो एग्जाम देने जाएंगे तो आपको वहां पर जो भी आपका इन्विजिलेटर होगा उसके सम्मुख आपको ये सारी चीज़ें करनी होंगी। ये आपको सारी चीज़ें घर से करके नहीं ले जानी है, ये सारी आपको वहाँ पे एग्जाम में अपीयर होते समय ही करनी होंगी।
आपके लिए एक विशेष सूचना ये भी है, जो कैंडिडेट्स अपने सिग्नेचर कैपिटल लेटर्स में करते हैं उनके लिए एक साफ साफ हिदायत दी गई है कि ऐसे कैंडिडेट जो भी अपने सिग्नेचर कैपिटल लेटर या फिर अलग अलग अक्षर बना के सिग्नेचर करते हैं उन सभी को यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ये साफ साफ यहाँ पर नोटिस दिया गया है, if you will do so in capital letter then it will be rejected. अगर आप अपने साइन अभी से ऐसे करते हैं तो अभी से अपने साइन बदल लीजिए, क्योंकि हो सकता है आपको आगे जाके दिक्कत का सामना करना पड़े। तो अगला सवाल ये आता है कि एग्जाम की जो डेट है वो कब की रखी गई है। तो मैं आपको बता दूं कि इसकी जो एग्जाम की संभावित डेट रखी गई है वो अप्रैल या मई के बीच में कभी भी हो सकते हैं। और इसके Admit Card मैंने आपको बता दिया कि जब भी आपका एग्जाम की डेट होगी उससे मात्र 10 या 15 दिन पहले ही निकाले जाएंगे। तो आप लोगों को बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जब भी एग्जाम की डेट घोषित हो जाएगी उससे 10 या 15 दिन पहले ही Admit Card निकलेंगे। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि Admit Card इशू करने से पहले आरआरबी जो होगा वो आपको एग्जाम की डेट बता देगा, यानी कि जब भी एग्जाम की डेट आ जाए उसी ही के बाद ही आपको मालूम चलेगा कि जो Admit Card है वो कब से जनरेट होंगे। अब बात कर लेते हैं एग्जाम पैटर्न की। तो मैं आपको बता दूं इसका जो एग्जाम पैटर्न होगा वो 100 नंबर के आपके क्वेश्चन आएंगे, जिसमें आपको डेढ़ घंटे का समय दिया जाएगा। सभी जो आपके पेपर आएगा वो पेपर आपका 15 भाषाओं में आएगा। जो भी भाषा आपने एग्जाम का फॉर्म भरते समय भरी होगी उसी भाषा में आप वहाँ पे एग्जाम दे पाएंगे। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि एग्जाम जो होगा वो आपका बेसिकली टेंथ स्टैंडर्ड का होगा, जहां पे आपकी नेगेटिव मार्किंग रखी गई है वन बाई थ्री की। तो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से गुजारिश है कि आप अभी से तैयारी में लग जाइए और रेलवे संबंधी महत्वपूर्ण प्रश्नों के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए, क्योंकि हम रेगुलर एक वीडियोस अपलोड करते रहते हैं। रेलवे में संबंधित जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं जो कि अक्सर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, उन सभी के लिए हम निरंतर आपके लिए वीडियो प्रोवाइड कराते रहते हैं। तो हमारे चैनल से जुड़े रहिए।